नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज जो हम बात करने वाले हैं बहुत सुंदर बात करने वाले हैं, तो वीडियो को बगैर भगाए पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा कि जानकारी जो है उचित वो आप लोगों को मिलती रहती है। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों 250 ग्राम मिर्ची है, इसमें कितना नींबू डालना चाहिए ये हम बताने वाले हैं। और इसमें हरा मिर्च में नींबू डाल करके और खाना में एक खाने से क्या क्या फ़ायदा मिलती है, तो पूरा प्रोसेस जो है आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। दोस्तों ये जो मिर्चा है इसको पहले डंटी जो है पीछे का तोड़ दिया जाता है। तोड़ने के बाद में इसको थोड़ा थोड़ा इसको जो है यहाँ से क्या बीच से तोड़ देंगे तो और अच्छा है कि एक मिर्ची में दो आदमी खा सकता है, और ऐसे 12 रहेगा तो एक आदमी खा सकता है ऐसे, लेकिन अच्छा नहीं होगा। लेकिन वो जो थोड़ा सा चीर देंगे उसके बाद में ये नींबू जो है ये देख रहे हैं, ये वाला पीला कलर वाला नींबू डालना चाहिए, ये दवा में काम आता है। और दो नींबू जो है वो निचोड़ करके डाल देना है। और डालने के बाद में आपको धूप में एक डिब्बा में रखना है कम से कम 4-5 दिन। 4-5 दिन रखने के बाद में आपको अगर ताज़ा ताज़ी खाना है तो उसमें से निकालना नहीं है, एक हफ्ते दो हफ्ते में खा जाना है, उससे ख़राब नहीं होगा। और आप लोग इसमें निकाल करके जो है नींबू निचोड़ करके, लेकिन इसमें का बिया जो है वो निकाल देना पड़ेगा, क्योंकि बिया जो है वो पेट में हानि करने लगता है, वही जो है पेट फूल जाता है और तरह तरह की बीमारी होती है। तो बिया को इसमें नहीं रखना है। और इसको मिर्ची को निकाल करके इसमें मसाला जो है सब डाल करके और एक डिब्बा में रख सकते हैं। और रखने से क्या होगा कि आपको कोई कभी भी अब अगर दिल करे खाने को, कभी कभी ऐसा रहता है कि सब्जी नहीं रहता है तो रोटी क्या करना है कि दो रोटी ले लेना है, एक मिर्ची ले लेना है और उसको लपेट करके आराम से खा लेना है और सो जाना है। बस यही काम करना है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो की जानकारी चाहिए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अच्छी जानकारी लेकर के, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।